प्रफान मंत्री का आधमन हुआ और साथ ही आमंत्रतु व्यक्ति और ये है वो अधियासिक छण मतथ ही बाओन कर दो कर दो कर दो आफ कर दो ठाट है भाईयों बेहनों बुजर्गों प्यारे बच्चों हम हर 15 अगस्त को यहां पर एकत्रित होते हैं यह कोई उत्सव नहीं है हम जमा होते हैं उन बहादरों की याद में जिनों ने आजादी की लंबी लड़ाई में अनेक कश्ट उठाए जीवन दान भी दिया यह आंदोलन बहुत बहुत बरसों का है और जितना आजकल के लोगों को उसके बारे में जानना चाहिए वो बड़े भूल गए हैं और यूवा पीडी को तो मालूम ही नहीं है इतने बड़े बड़े नाम है महापुर्शों के और महिलाओं के कि उनका वर्णन हम यहां नहीं ले सकते लेकिन उधारन के तौर पर कुछ लेती हूँ केवल यह मिसाल देने कि कैसे धारत के हर कोने से हर धर्म के लोग उसमें शामिल थे तिलक दादा भाई नौरो जी दिल्ली के डॉक्टर अंसारी तैयब जी सहाब अनेक ऐसे तो एक पुष्ट के लोग थे फिर आए भारत में लोटे महत्मा गांधी और आजादी की रास्ते ने एक नया मोड लिया जिसमें केवल बुद्धी जीवी और बड़े बड़े लोग नहीं लेकिन सारे देश के किसान, मजदूर, यूवा पिवी और सभी लोग उसमें साथ हुए हम क्यों इस लाल खिले पे आज घंडा चढ़ाते हैं ये कोई आजादी का प्रतीक नहीं है पुराने जमाने का प्रतीक है लेकिन नेता जी सुभाष बोस ने नारा दिया कि जब हम स्वतंतर होंगे तो लाल किले पे तिरंगे को हम उड़ाएंगे ये कारण है कि पंदरा अगस्त को यहां भारत के पहले प्रधान मंत्री जमारला नहरू ने ये जंडा फिराया और तब से हर प्रधान मंत्री इस कर्तव्य का पालन करते हैं जंडा पहराया किया उसके पहले इस लाल किले में तीन हमारे बहादुर गिरिफतार थे वो हमारे रास्ते से नहीं चल रहे थे उनका कुछ दूसरा रास्ता था लेकिन उन्हों ने भी आजादी के चाह से प्रेम से सब को छोड़ने को त्यागने को तयार हो गए थे वो भी शानवास खां को तो दिल्ली के लोग अच्छी तरह से जानते हैं एक मुस्लिम प्रेम सेगल और धिलॉन कोई हमने उनको नहीं चुना कोई विदेशी हुकूमत में उनको नहीं चुना लेकिन तब भी इतिफाक से तीन धर्मों के लोग वो थे मैं ये बात इसलिए कह रही हूँ घड़ी घड़ी के हम समझें के ये देश आजाद कैसे हुआ आजाद हुआ क्योंके सब धर्म के लोग, सब भाशा के लोग, सब प्रांत के लोग, सब जाती के लोग एक थे एक धे था भारत को स्वतन्तरता मिलनी है स्वराज हमारा जंग सिध्ध अदिकार है आज हमारे सामने कुछ दूसरे प्रशन है उस वक्त एक बड़ी चीज हमारे पास नहीं थी और उसके लिए लड़ना था आज उस स्वतन्तरता को सुरक्षित रखना है और वो लड़ाई, वो चेश्टा प्रयास उससे कुछ कम नहीं है जो उस समय हमारे सामने बांधे आते थे, रुकाव्टे आती थी खत्रे थे, धमकी दी चाहती थी वो सब चीजें दूसरे रूप में, दूसरे प्रकार से हमारे सामने, हमारे चारों तरफ हैं कुछ लोग कहते हैं, कि जब मैं खत्रे की बात करती हूं तो लोगों का देश के भीतर के प्रशनों से ध्यान भटकाना चाहती हूं इस से बड़ी गलत सहमी हो नहीं सकती है क्योंकि देश के आज के जो कष्ट हैं, जो हर एक वर्ग के कठनाईया हैं अगर उनसे हम परिचित नहीं रहते हैं अगर उन समस्याओं का समधान नहीं करते हैं तो हम देश को कैसे मजबूत रख सकते हैं आज हमें खुशी है के हम स्वतंत्र हैं लेकिन हमारा दिल खुशी से भरा नहीं है हमारे दिल में अत्यंत दुख भी है, चिंता भी है दुख है के हमने अपने इतिहास से सबख नहीं सीखा दुख है के आज भी देश में वो ताखतें कुछ उबरी हैं बुचकुछ जहर पहल रहा है जो देश की एकता को खत्रे में डाल सकता है धर्म के नाम से लेकिन मैं याद दिलाऊंगी के जो खौमी दंगे होते हैं जिन में बहुत से मासूम बेगुना लोगों की जाने जाती हैं माल नश्ट होता है उनकी कौमी शक्ल जरूर है लेकिन उसमें राजनीती भी होती है उसमें आर्थिक कारण भी होते हैं कुछ मन का छोटा पन और कमीना पन भी आ जाता है कभी का आंध्र प्रदेश में करनाटक में महराष्ट में उत्तर प्रदेश में इन जगें कौमी दंगे हुए हैं दूसरे हाथ से दूसरे भी प्रांतों में हुए हैं जहां भी किसी को दुख है वो उनका न व्यक्ति का न परिवार का न उस कौम का दुख है वो सारे भारत का दुख है वो सारे भारत के उपर एक कलंख है और हम सब का करतव विख कि इन चीजों को हम अपने देश में से जड़ से उखाड़ के निकाने मदभेद तो होते हैं और खास तौर से जो लोकतांतरिक परंपरा हमने अपनाई है उसमें और भी जगें मदभेद के हैं लेकिन इसके माने नहीं के हम उनके उपर नहीं उठसके राजनीति, पाठीबाजी या जो दूसरे एक दूसरे के बीच में अंतर है उनसे उपर उठना है एक धे के लिए कि इस देश को एक रखें क्योंकि अगर एक नहीं रह सकते अगर देश मजबूत नहीं रह सकता तो फिर मद्भेत कहां जाएंगे किस से लड़ेंगे हम किस से दोस्ती करेंगे जब कोई हई नहीं जब देश गिर जाएगा तो बेनों और धाईयों हम सब उसके संग गिरेंगे कोई नहीं बच सकता है जब हम अजादी के लिए लड़ रहे थे तो केवल राजनेतिक अजादी नहीं समाजिक न्याए के लिए बराबरी के लिए आर्थिक न्याए के लिए एक पड़ाव पूरा हुआ दूसरे अभी चल रहा है रास्ता लंबा कठिन और दुश्मन जैसे पहले साफ सामने दिखाई देता था आज वो छुपे हुए दुश्मन कुछ तो सच में दुश्मन है और बहुत से ऐसे हैं जो बिना सोचे गुम रहा हो जाते हैं कुछ थोड़े से लोगों की बातों से सब के दिल में इस वक्त पंजाब का ख्याल है मैं पंजाब की कहानी नहीं सुनाना चाहती हूं आपको अनेक बार बोल चुकी हूं लेकिन क्योंके गलत प्रचार हो रहा है तो दो शब्द मैं कहूंगे आज बहुत से लोग इस सम्मेलन में शामिल हैं जो यहां हमको दिख नहीं रहे हैं क्योंके इस अरसे में पिछले दफ़े जब मैं आप से बोली तब से टीवी और रेडियो के अंतरगत दूर दूर के गाउं आ गए हैं बिजली जादा फैली है पीने का पानी और जगें पहुँचा है हर प्रकार की मदद गरीबों के करने की कोशिश की गई है डाक्टरी सहायता शिक्षा लेकिन इन चीज़ों पे मैं फिर से बाद करूँगी अभी मैं कहना चाहती हूँ कि जो अंदोलन चलते हैं चाहे एक प्रांत या दूसरे प्रांत में वो किसी भी ख्याल से आरंब हो उन में दूसरे तपके गुज जाते हैं जिनकी मांगे नहीं होती हैं या दूसरी मांगे होती हैं और जो उस अंदोलन को अपना ही मौड देते हैं हिंसा कतल जलाना हर पकार की इस बुराई उसमें लाते हैं जो आंदोलन चलानी वाले होते हैं वो उनके काबू से वो हब जाता है यही पंजाब में हुआ कुछ परचार हो रहा है खासतोर से बाहरी अख़वारों में और कीवी पर मैंने देखा कि जैसे कि हमने मांगों पर कभी बात ही नहीं की आप सब को मालूम है कि कितनी लंबी बात चीत हुई कितने थोड़ी से चीजों पर रुकावर्थ थी हमारी नीती चाहे देश के भीतर चाहे देश के बाहर हमेशा ये रही है गान्धी जी की जवाहलाल नहरू जी की मौलाना अजाद की सिखाईवी नीती कि जहां तक बन सके समझोता करना चाहिए दोस्ती करनी चाहिए हमारे तरफ से लड़ाई नहीं शुरू से ही जिसकी जरा भी कोई मांग होती है चाहिए वो मेरा साथी हो चाहिए मेरा विरोधी हो मैंने हमेशा वो मांग सुनी है उनसे मिली हूँ और यथा शक्ती पूरी करने की कोशिश की है लेकिन मेरी शक्ती भी सीमित है साधन सीमित है रुपए सीमित है उसके अंतर गथी हम कर सकते हैं और दूसरा ये है कि कभी-कभी ऐसी मांगिं होती है जो कुछ लोगों को पसंद है और दूसरों को क्रोधित कर सकती है। दूसरे प्रांथ में गड़बर हो सकता है। इसलिए सोच समझ के चलना है और जो मांग करते हैं चाहे वो प्रांथिता के नाम से हो या धर्म या भाशा या कोई और कारण उनसे मेरा ये अनिरोध है कि अपने कश्ट के तरफ तो जरूर देखें लेकिन अपने चारों तरफ भी देखें कि उनकी मांगों की पूरा करने से दूसरों को कश्ट तो नहीं होगा क्या भारत पर आर्थिक या दूसरा ऐसा बोज तो नहीं पड़ेगा जिससे भारत कमजोर हो या उस बोज से दब सके क्योंकि ऐसे अगर आर्थिक कश्ट आता है हमारे उपर तो उन पर भी आएगा हमने अपनी योजना के अंदर सब का ध्यान दिया है और हमारी कोशिश है कि सब वर्गों का सब प्रांतों की उससे सहायता हो प्रगती हो विकास के काम आगे पढ़ें इस वक्त केंद और राज्यों के बीज का क्या रिष्टा है उस पर चर्चा चल रही है और हमने भी कहा है कि इस पर बात हो सकती है और हमें विश्वास है कि सच्चे दिल से करें तो असानी से समझोता भी हो सकता संद 1907 और 61 में जहां 500 करोड की धनराशी का तबादला हो रहा था केंदर से राज्यों को वहां आज 12,000 करोड हो रहा है कितनी रकम बढ़ी है लेकिन नराज्य संतुष्ट हैं और नहीं हमारे केंदर के मंतराले संतुष्ट सब कहते हैं कि हमको कम मिल रहा है ठीक है जितनी जरूरत है उससे कम है लेकिन किस देश में धनी से धनी देश हो किस देश में आप देखेंगे कि सब की मांगें पूरी तोर से समपूरी हो रही है मांगें तो हमेशा रहेंगी और बढ़ेंगी हमको ये देखना है कि जो संपन है जो दूसरे से जादा अच्छी हालत में है उनकी मांगें पूरी करने से कहीं जो गरीब हैं जो दबे हुए लोग हैं कमजोर है किसी कारण उनकी मांगें पीछे नहट जाएं कहीं उनकी कमजोरी नबढ़ जाए क्योंकि वो जो भारत के गरीब हैं वो मजबूत होंगे तो सारा देश मजबूत है तब ही जो आज संपन है वो और अपनी ताकत भी बढ़ा सकेंगे और मेरी तो आशा है कि अपने स्वारत के लिए नहीं बढ़ाएंगे देश की भलाई के लिए अपने से कमजोर की मदद करने के लिए देश को हर दिशा में आगे रे जाने के लिए इसलिए हमारा जोर सारा रहा है कि कमजोर तपकों की ज्यादा सहायता की जाएगा बीस सूत्री कारेक्रम का यही धे था और उसके अंतरगत डेड़ करोर परिवारों को अपना जीवन स्थर थोड़ा सा उंचे करने में मदद की गई है डेड़ करोर तो बहुत से देशों की तमाम अबादी से भी जादा है लेकिन जहां सत्तर करोर हैं उसमें तो वो कम पड़ता है कोई जादू नहीं है जिससे ये सत्तर करोर तक हम जल्दी में पहुँच सकते हैं दीस सूत्री कारेक्रम तो अभी हाली में शुरू हुआ है उसमें नौकरी का भी प्रवंध हुआ है और वो बेरोजगार हमारे देहात के हो या शिक्षित दूसरे हो नौजवान उस कारेक्रम में भी काफी हद तक सफलता प्राप्थ हुई रिंड देने में और और कारेक्रम में भी सफलता प्राप्थ हुई मुझे मालूम है कि कमिया ली हैं मुझे मालूम है कि लोगों ने गल्तियां की और लोगों ने आके मुझके शिकायद भी की आपको आश्चरिय होगा जो दिल्ली में नहीं रहते हैं या पहले दफ़े सुन रहे हैं कि सिवा छुटी के दिनों को छोड़के जब भी मैं दिल्ली में होती हूँ तो कभी कुछ सौ और कभी कुछ हजार लोग मुझे रोज सुबह मिलने आते हैं हर तपके के, हर धर्म के, भारत के, हर कौने से कोई केवल कहते हैं हम तो दर्शन करने आए हैं कोई अपना दुख बताते हैं कोई शिकायत करते हैं कोई उन्नती की प्रशंसा भी करते हैं तो मुझे इससे बहुत से बाहर के लोगों ने कहा कि क्या आपका समय नश्ट नहीं होता है इतनी लोगों से मिलने का दूसरे देश के तो कोई नेता मिलते नहीं है लेकिन मैंने कहा इससे भारत का चित्र क्या है छबी क्या है लोगों के मन की बात क्या है वो मेरे सामने आती है और इसमें समय कभी नश्ख नहीं हो सकता, सबसे जरूरी काम यही है हमने सिचाई के काम को तो बहुत बहाया हमारे कुछ किसान भाई आंदोलन कर रहे हैं लेकिन जितना हमने इन पिछले चार वर्षों में किसानों के लिए किया उत्ता पहले शाय कभी भी नहीं हुआ था वैसे उनके तरफ ध्यान तो आजादी के अंदोलन में तो थेई वो हमारे एक जड़ समझिये अंदोलन के उसके बाद भी हर समय उनके तरफ ध्यान था, वो हमारे अंदाता है मुझे मालूम है कि जो चीजें वो खरीदते हैं उसके दाम बढ़ी हैं लेकिन हम पूरी कोशिश कर रहे हैं अपने तरफ से कि उनकी सहायता करें और की भी है रसायनिक खाद को हम आज सौ करोड की सबसिडी यानि जो दाम है, जो होने चाहिए दाम उससे कम उनसे ले रहे हैं आज सौ करोड तक गरीद देश के लिए असान नहीं है इसी प्रकार से जो वो पैदा करते हैं उसकी कीमत भी पहले से काफी बढ़ी है लेकिन ये सच है कि जिन चीजों की उनको जरूरत है उसमें कुछ चीमतें बढ़ी हैं, यहां बढ़ी हैं, दूसरे देशों में बढ़ी है ये भी सच है कि जैसे जैसे उन्नती और प्रग्रती होती है वैसे मांगी भी बढ़ती है जो लोग दो तीन साल पहले ट्रैक्टर का सोचते भी नहीं थे इतनी खात का उप्योग या कीड़े मारने की दवा का उप्योग ही नहीं करते थे आज वो मांग बढ़ी है और जितनी मांग बढ़ती है उतनी पैदावार नहीं बढ़ती है इसलिए दाम बढ़ती है तो हमको इन सब बातों को संग लेके सोचना है जितना हम उन पर निर्भर हैं उत्ता वो भी निर्भर हैं कारखाने से क्या पैदा हो उस पर तो मजदूरों के तरफ भी ध्यान देना है कि उनको न्याए मिले कभी हमारा दोश होता है कभी मिल मालिक का दोश होता है और कभी मजदूर स्वयम क्योंकि एक यूनिट में या एक कारखाने में बहुत से यूनियन हो और एक दूसरे का मुकाबला करें लड़ाई करें उसम इसमें भी समय भी जाता है उत्पादन को भी उसमें हानी होती है इन चीजों के तरफ हमको ध्यान देना है और अगर हर एक तप्खा अपनी प्रेश्ण को बड़े भारत के चित्र के अंतर देखे तो वो देखेगा कि केवल उसकी कठनाई नहीं है किसानों की कठनाई है तो मजदूरों की कठनाई है तो ग्रहिनी की कठनाई है महिलाओं को जिनको सस्ते से सस्ते में कोशिश करनी अपना घर चलाने में इस महंगाई के जमाने में ये महंगाई के शिकार केवल भारत के लोग नहीं है, सारी दुनिया में है, हम कोशिश कर रहे हैं कि जो आवश्चक वस्तू हैं, वो लोगों तक पहुंचें, और इसमें जो राशन प्रनाली है, उसकी सहायता में अनाज के वितरन करने में दूर दूर पहुंचाने में, आप सौ पचास करोर खर्चे किये जा रहे हैं, और हर कोशिश है कि बढ़े, अगर कोई बीच में बेमानी करता है, भ्रष्ट अचार करता है, तो उस पे सख से सख कदम लेना चाहिए, लेकिन वो उसी समय पता होना चाहिए, किस ने किया और कहां किया, अगर सब कहेंगे कि नहीं ये सब करते हैं, तो कारवाई करनी मुश्किल हो जाए, ये तो जो वहां के रहने वाले हैं, स्थाई लोग हो, उनको इस पे सतर्क रहना है, जो अत्याचार होते हैं, चाहे हरी जन पर हों, चाहे अल्प संख्या के लोगों पे हों, चाहे महिलाओं पे हों, जो पड़ोस के लोग सतर्क रहेंगे, जागरूक रहेंगे, तो तब ही इनका कोई रास्ता निकलेगा, हमारी तरफ से तो गानून और मजबूत करने की पूरी चेश्टा है, जो नहीं भी मांग करता है, हम उस मांग को भी सोचते हैं, कि ये कठनाई उठ सकती है, इसके लि ये जमाना है, कि अगर आप चाहते हैं, कि अपने पैर पे खड़े हो, हमारा नारा है, कि राष्ट आत्म निर्भर हो, लेकिन राष्ट के माने क्या है, कोई जमीन नहीं, लेकिन आप में से प्रतेक नागरिक, चाए कहीं भी रहते हैं, आप में आत्म निर्भरता, जहां त के संग्श जिम्मेदारी जाती है कि जिम्मेदारी है कि आफ अपने कर्टव्य को भी पालन करीं। आप देखें कि हिंसा नहोँ आप देखें कि जो पवित्र स्थान हैं धार्मिक स्थान हैं वो हिंसा के लिए कि अढ़े न बन जाएं अस्त्र जमा करने के अड़े न बन जाएं बुरे काम के अड़े न बन जाएं आपका करतव्य है कि सामप्रदायकता का नारा नहीं उठे और जहां उठता है आप स्वयम जाईए जैसे आजादी के जमाने में हमारे कार्य करता जाते थे और लोगों को शान्त करते थे और वो जो उनका गुस्सा उठता था उसको कम करने की कोशिस करते क्योंकि हमने करके देखा है हमको मालूम है कि यह हो सकता है क्योंकि भारत में बड़े-बड़े काम उठाए है इसलिए हमको विश्वास है कि आगे और बड़े काम हम कर सकते हैं खत्रे देश के भीतर हमेशा ही रहते हैं जहां इतनी विवित्ता है इतने धर्म भाषा इतने नियम और रसम वहां कुछ न कुछ तो एक दूसरे से मुकाबला चलता ही है लेकिन हमने हमेशा ये सोचा कि ये विवित्ता कमजोरी के निशान नहीं है ये एक सम्वृद्धी के निशानी है ये भारत को एक और सुन्दर बनाता है हमारे समाज को सुन्दर बनाता है इसलिए हम नहीं चाहते कि किसी के धर्म पर आँच लगे या किसी की परंपरा पर कोई आच लगे सब अपने रास्ते पर चाहिए लेकिन वो सब रास्ते मिलने चाहिए जैसे नदियां सागर में जाती है वैसे भारतियता के सागर में ये सब अलग-अलग परंपराएं अलग-अलग नियम और रसम मिलें जिसमें हम सब को फखर से कहें कि हम भारतिय हैं हम अपनी धर्म का पालन नहीं करेंगे अच्छी तरह से बहुत से लोग धर्म में नहीं मानते हैं इसलिए उनकों कोई जबरदस्ती नहीं है लेकिन जिन जो धर्मिक लोग हैं अपने धर्म का पालम करेंगे तो ज्यादा अच्छे नागरिक बन सकती है। किसी धर्म में ये नहीं है कि लड़ाई करें। हर धर्म ने भाई चारा सिखाया है, प्रेम और करुना सिखाई है। और उस धार्मिक रास्ते पर अगर देश चले तो एक नया समाज हम बना सकते हैं। अभी भी समाज नया हो रहा है। अभी भी अपनी पुरानी परंपरा को रखके हम आधूनिकता के तरफ जा रहे हैं। और यही एक कारण है कि हमारे देश में भी कष्ट बढ़ा और बाहर से भी दबाव और कष्ट हमारे उपर ज्यादा आ रहे हैं। लेकिन जीवन दुख और सुक का मिश्रन होता है। आप में से प्रत्ते एक चाहे छोटा बच्चा भी हो या अनुभवी लोग भी हो। सब में इसको देखा होगा अपने अपने जीवन हैं। हम उस दुख से कष्ट से दब सकती हैं या उसके ऊपर उठ सकते हैं। ये हमारे हात में हैं। इसमें सरकार मदद नहीं कर सकती, कोई राजनेतिक दल मदद नहीं कर सकती, ये तो हमारा अपना मनोबल कितना है, अपनी अंधुरूनी शक्ति कितनी है, इस पे निव है, और आज जो स्वतंतुता दिवस है, इसमें हम सब को ध्यान देना है। इन चार सालों में आपने देखा होगा, या सुना होगा, या पढ़ा होगा, कि हर साल कोई न कोई काम ऐसा हुआ है, जिससे भारत की प्रतिश्था बाहर के देशों में बढ़ी है, और हमारे दिलों में बढ़ी है। हमने उसका वो लाब नहीं उठाया, जो दूसरे देश उठाते हैं। हमने माने मैंने या सरकार ने नहीं, भारत के लोगों ने। उसका वो उप्योग नहीं किया, कि उससे एकता और मजबूत हो, और राष्ट्र गौरव बढ़े जो सब देश करते हैं। ये कुछ हमारी कमी रह गई, यहां जब एशिया के खेल हुए, तो दिल्ली वालों को मुझे मालूम है कितनी खुशी हुई। विरोधी दल के भी नौजवान मेरे पास आए, कि चाहे और बातों में हम आपसे सहमत नहीं हैं, लेकिन इसके लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं, हमें खुशी है। लेकिन परचार क्या हुआ, कितना रुप्या जाया हुआ है, क्या फाइदा था इसका। अभी हाल में आपने देखा कि दूसरे देश ने किस दूसरे भाउना से ऐसी चीज़ प्रकट की। तो हमको तो देखना है कि हर मौके से, ये नहीं कि एक परची मजबूत होती है कि नहीं, सारा देश हर मौके को कैसे ले सकता है, एकता बढ़ाने के लिए, देश की शक्ती, देश का मनोबल, देश का सववविवान बढ़ाने के लिए, आपने विश्वास बढ़ाने के ये है सबसे बड़ा की अब हमारे उपर एक दूसरी बड़ी जिम्मेदारी भी आई है देश की तो हई है लेकिन कुछ बाहर के देशों का भी लोग तो उसको नेतरत कहते हैं मुझे नेतरत का नेता होने का शौख नहीं है हम तो कहते हैं कि हमें मौका मिला है कि इतने सो एक देशों को अपने की सेवा करें हम किसी तरह से लेकिन ये कहना पड़ता है कि हमारे ये बीच में भी मद्भेद है कुछ देशों में लड़ाई हो रही है और उसको हम रोक नहीं पाए लेकिन कोशिश में हम लगे हैं जैसे इरान और इराख के बीच में वहां के नेताओं से हर समय संबंद फट किताबत है दूसरे नेताओं से है कि क्या हो सकता है बहुत से लोग यहां आये हमारे अफसरान और मिनिस्टरान इन देशों में और दूसरे देशों में इस विशए पर गए और पूरी कोशिश हमारी जारी है और भी देश हैं जहां जगड़े है हाल में हमारे एक पड़ोस में भी एक जगड़ा उठकर आपको तो मालूम है कि हमारी नीती हमेशा दोस्ती की रही है और हमने कोई रास्ता नहीं छोड़ा जिससे के दोस्ती और मजबूत नहोग चाहे पाकिस्तान से या बांगलादेश या नेपाल या श्री लंका ये हैं हमारे निकट के पड़ोसी पाकिस्तान में बहुत वरश पहले जब जवाहलाल नहरू प्रधान मंत्री थे तब उन्होंने सुझाओ दिया था जिसके हम एक दूसरे से लड़ाई न करी इस पे समझोता हो और उस बात को अलग-अलग रूप में पहले पूज्य शास्त्री जी ने और फिर मैंने उसको दोहराया लेकिन बराबर उसको वो ठुकराते गए अब जाके कुछ साल पहले अब के जब मैं प्रधान मंत्री बनी जिस समय उनको बाहर से नवीन प्रकार के जोरदार शस्त्र हत्यार मिले उसके साथ साथ उन्होंने एक ये भी जोड़ दिया उसके बाद में कि ऐसा समझोता होना चाहिए हमें इस समझोते से कुछ कोई विरोध नहीं है हमारा इस से हम तो स्वयम चाहते हैं लेकिन हमने एक बात कही कि अभी तक आप इसको ठुकराते रहे अब आप उठा रहे हैं इसको समझोता नहीं कर सकते हैं दोस्ती का सहयोग का और शांती का अगर ये समझोता हम करते हैं तो सभाविक है के लड़ाई होईगी नहीं वैसे तो ये सब बातें सिम्ला समझोते में आ गई थी लिखित हैं दोनों देशों के दस्खत हैं लेकिन अगर वो नहीं चाते हो समझाते को तो एक इस परकार का नया समझो था हो सब लेकिन कहने के हम दोस्ति सहयोग और शान्ति का समझधा नहीं करेंगे लेकिन हम यह समझधा करेंगे कि लड़ाई नहो तो मैं आपसे पूछती हूँ मेरे भाईयों और बेहनों कि ये चीज में कैसे चल सकती है इसको गहराई से कैसे ले सकती है लेकिन हम कोशिश में लगे हैं अभी भी कैसा हमें दुख है कि वहां के चीवी में वहां के समाचार पत्रों में अभी भी भारत के बारे में जो कहा जाता है वो सचाई से बहुत दूर जिसको कह सकते हैं कि हमारे अंदूरनी मामले में दखल हो रही है लेकिन हम बहुत सभ्यता से दोस्ती के शब्दों से उनसे बात करते जा रहे हैं लेकिन भारत की क्या इज़्जत है भारत का क्या हित है उसको कोई भी सरकार अलग कर सकता है श्री लंका की स्थिती तो बहुत गंभीर है और सबसे दुख आज जो मेरा दिल रोने से भरा है वो उन लोगों के लिए निर दोश लोग जिनोंने कुछ नहीं किया जिन पे इतना हमला हो रहा है वहाँ भी उग्रवादी हैं आतंकवादी हैं और जाहर है किसी भी सरकार को उनका सामना करना है लेकिंग जिस प्रकार से एक कौम पर हमला हो रहा है कई वर्षों से उस से वहाँ शान्ती नहीं आई है वहाँ की स्थिती और बिगरती गई हम दखल नहीं देना चाहते हैं हम दूसरी देश की एकता में किसी प्रकार का बाधा नहीं डालना चाहते हमारे हित में भी नहीं है हम तो चाहते हैं कि हमारे पड़ोसी देश स्थिर रहें मजबूत रहें हमसे दोस्त रहें तो दोस्ती का हाथ हमने बढ़ाया और कहा कि अगर हम मदद कर सकते हैं कि आपकी बातचीत हो सके और कुछ निर्ने निकल सके जो सबको स्विकार हो तो वो आपके लिए भी लाबदायक होगा और हम संकट से बचेंगे हमारा संकट क्या है कि दुख तो सारी भारत का है लेकिन जो हमारे टामिन लोग है उनका दुख और कश्ट कुछ जादा ही है चालिस हजार शर्नार्थी वहाँ पे आबसे हैं अब उनके 20 दूसरे लोग भी आ सकते हैं जासूस भी आ सकते हैं बाहर के लोग आ सकते हैं